तो दोस्तों क्यूएनए की एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। जिन साथियों ने हैशटैग BoloRajGuruji के साथ मुझसे सवाल पूछे हैं उन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में देने वाला हूं। अगर आपने भी कोई सवाल पूछा है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी rajguruji और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. दोस्तों आपके सवालों के जवाब देने से पहले आप सबके लिए एक जरूरी जानकारी। देखिए, आज की Sunday Comment Box की वीडियो के अंदर मैंने ऐसे साथियों के सवालों को शामिल नहीं किया, हालांकि उन्होंने हैशटैग BoloRajGuruji के साथ तो सवाल जरूर पूछा है। सवाल कुछ इस तरह से हैं, जिन साथियों ने RBSE Board परीक्षा 2023 के आवेदन फॉर्म की समस्याओं को लेकर सवाल पूछे। इसके अलावा कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने बोर्ड कॉपी रीचेकिंग 2022 के Result को लेके या फिर उनकी समस्याओं को लेके सवाल पूछे, तो ऐसे सवालों को मैंने शामिल नहीं किया क्योंकि इनके लिए मैं अलग से वीडियो बना चुका हूं। उन सभी इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वीडियो देखिएगा और आपकी समस्या का समाधान वो मिल जाएगा। और कुछ एक ऐसे हमारे साथी हैं कि यार हमने rajguruji से क्यूएनए वाले वीडियो के अंदर कोई सवाल तो पूछा नहीं हैशटैग BoloRajGuruji के साथ, तो ये Sunday Comment Box की वीडियो तो हमारे किसी काम की नहीं। नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है। आज की जो Sunday Comment Box की वीडियो कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे हमने शामिल किए हैं और इन सवालों से आपको कुछ ना कुछ नई चीज है वो सीखने का वो मिलेगी। चलिए अब आपके सवाल का जवाब देते हैं, वरना वीडियो काफी लंबी हो जाएगी क्योंकि काफी सारे साथियों के सवालों के जवाब हमें आज यहाँ पे देने। और आज के हमारे पहले साथी हैं, और केवल पहले साथी नहीं जो कि हमारे चैनल के स्पेशल मेंबर भी हैं। आप यहाँ पे देख रहे होंगे इनके नाम के आगे यहाँ पे स्टार लगा हुआ है, तो ये हमारे चैनल के स्पेशल मेंबर हैं और जिनका नाम है भाविन भवसार। और ये पूछते हैं, गुरुजी एक अजीब सी समस्या आ गई। अरे भाई क्या समस्या आ गई है? सत्तर दो हजार बीस इक्कीस में हमारे School के पीएसपी पोर्टल का कोई भी प्रभारी नहीं था, ठीक है, तो कुछ स्टूडेंट का डाटा एडमिट नहीं हो पाया। अब उसमें से एक बच्चे को अन्य School में एडमिशन के लिए टीसी चाहिए। हमारा School सीबीएसई School है, तो वह टीसी तो हम हमने दे दी, लेकिन पोर्टल की टीसी मैं कैसे दूं? तो देखिए भाविन, मैं आपको कहना चाहूंगा फंडा तो अजीब सा ही है, लेकिन देखिए एक मैं आपको यहां समाधान बता रहा हूं। पोर्टल पे यहां पे एडमिशन करने के सेशन आ रहे हैं, जहां से आप एडमिशन करते हो ना, वहां पर आप 2020-21 को एक बार सिलेक्ट करके देखिएगा। अगर वहां पे एडमिशन हो रहे हैं तो 20-21 में एडमिशन कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे शिक्षा विभाग के द्वारा आपको ये ऑफर दिया गया था कि पुराने अब तक के जितने भी यहाँ पे जो सेशन है उनमें बाय चांस आपने किसी स्टूडेंट का एडमिशन करना भूल गए तो सभी पुराने वाले जो सेशन है उसके अंदर आप एडमिशन है वो कर सकते हो। लेकिन वो डेट तो चली गई, लेकिन फिर भी आप ट्राई कर लीजिएगा, अगर होता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो फिर यहाँ पे दूसरा तरीका आपको बताता हूं। जो अपना पीएसपी हेल्पलाइन नंबर है या मेल आईडी है उस पर आप मेल कीजिएगा, वहीं से वो समाधान आपका वो मिल जाएगा। बस ये दो ही समाधान है, इसके अलावा कोई भी समाधान नहीं है। और एक अल्टरनेट आपको बता सकता हूं, नए सेशन में आप उसका एडमिशन कर सकते हो। लेकिन भैया पोर्टल की टीसी तो आप जारी कर सकते हो, लेकिन क्लास कौन सी है वो भैया थोड़ी सी आपको सोच विचार के, हालांकि पूरी बात मैं क्लियर तो आपको नहीं बताऊंगा यहाँ पे, क्योंकि कुछ ऐसी चीजें हैं जो पब्लिकली अपन यहाँ पे शेयर नहीं कर सकते, शायद इशारे से आप समझ गए होंगे। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं विजेंद्र सैनी, और ये पूछ रहे हैं सर बच्चे का School वाले RTE के तहत एडमिशन नहीं ले रहे हैं, कह रहे हैं कि मामला कोर्ट में चल रहा है, मैंने सभी जगह एप्लीकेशन दे दी है बट कुछ भी समाधान अभी तक नहीं हुआ है, क्या करें, प्लीज गाइड एंड हेल्प। तो विजेंद्र सैनी मैं आपको कहना चाहूंगा कि देखिए आपने जहां जहां पे शिकायत की है, जैसे डी ऑफिस में, सीबी ऑफिस में, पोर्टल पे या शिक्षा निदेशालय पे अगर आपने यहाँ पे उनको मेल की है या शिकायत दर्ज करवाई है तो उनका आप एक बार व्यक्तिगत जाके अपडेट है वो ले लीजिएगा। हालांकि इस बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाई थी। अगर ऐसा School वाले बोल रहे हैं कि ये कोर्ट वाला मामला चला तो सरासर गलत है, नियमों के विरुद्ध है, तो एक बार फिर से उनकी शिकायत कर लीजिएगा और लिखित में ले लीजिएगा कि अगर आप जाइएगा डी ऑफिस में अधिकारी से लीजिएगा, वो आपको मना नहीं करेगा सब अब तक आपने क्या कार्रवाई की है वो आप लिखित में लीजिएगा। अगर वहां से कार्रवाई नहीं होती है तो थोड़ा और ऊपर जाएगा, निदेशालय तक पहुंच जाएगा, फिर थोड़ा सा और ऊपर जाएगा, ठीक है। आप हमसे बात कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे डीएम कीजिएगा, वहां पर एक तरीका और आपको मैं बता दूंगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं नवरत्न अकोड़िया। और नवरत्न अकोड़िया ने बहुत बड़ा सवाल पूछा है और इतना सवाल पूछा है कि यार मैं तो घबरा ही गया हूं, क्योंकि पढ़ूंगा तो आधा घंटे का समय यहाँ पे लगने वाला है। रिक्वेस्ट करता हूं छोटा सवाल पूछा करो, फिर भी ट्राई करता हूं। क्या पूछा इन्होंने, सर जी मेरी टेंथ की मार्कशीट नेम और स्पेलिंग में मिस्टेक है और अब School वाले बोल रहे हैं कि मेरी टाइम कम है इसके ताकि करने का, तो मैं टेंथ का आधार पर आधार कार्ड अपडेट कराऊं क्या, लेकिन टेंथ की सॉरी इलेवेंथ की मार्कशीट में मेरा नाम एट्थ की मार्कशीट के हिसाब से है। सर अगर मैं टेंथ की मार्कशीट के हिसाब से आधार को अपडेट भी करवाऊं तो ट्वेल्थ की बाद टीसी में मेरा नाम इलेवेंथ की मार्कशीट के आधार पर होगा या ट्वेल्थ की मार्कशीट के आधार पर होगा? मैं समझ गया आपके सवाल का। देखिए दो तरीका आपको बताऊंगा, हालांकि इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहली बात तो यदि आप टेंथ क्लास में चेंज करवाना चाहते हो तो आप तभी करवा सकते हो जो कि आपकी एट्थ की मार्कशीट में, जो आप चाहते हो एट्थ की मार्कशीट में होना चाहिए। अगर ऐसा है तो ऑनलाइन आप आवेदन कर दीजिएगा, अपडेट हो जाएगा। इसके अलावा रही बात ट्वेल्थ और टीसी की, तो भैया लास्ट School के अंदर जो आपकी टेंथ की मार्कशीट के अंदर जो रिकॉर्ड है और School के अंदर रिकॉर्ड वो तो सेम ही होता है। अगर यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे आ रहा है तो School वालों की गलती नहीं कि आपकी गलती, या तो टेंथ वाला उनको सही मानना चाहिए या फिर टीसी वाला उनको सही मानना चाहिए, तो उसके आधार पर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आगे आपको किसी प्रकार की परेशानी नहीं आने वाली। और आधार कार्ड में आप टेंथ के आधार पर अपडेट करवा सकते हैं। दोनों तीनों तरीके मैंने आपको बता दिए, बाकी वो सारी वीडियो देख लीजिएगा, सर्च कर लीजिएगा भाई RAJ GURUJI के नाम से।
नेम चेंज या name correction by RAJ GURU JI, सारी वीडियो आ जाएंगी, ठीक है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं, सुरेंद्र कुमार, और ये पूछ रहे हैं, थोड़ी वीडियो लंबी होने वाली क्योंकि काफी सवाल यहाँ पे मैंने शामिल किए। सर जो एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट कैसे प्राप्त करें, लास्ट ईयर का चालान जमा करवाए हुए हैं। तो देखिए सुरेंद्र, मैं आपको कहना चाहूंगा फिलहाल जो नया पोर्टल आया उसमें लास्ट ईयर के जो सर्टिफिकेट हैं, पात्रता प्रमाण पत्र हैं, वो नहीं मिल रहे। तो इस समस्या को मैंने बोर्ड का अवगत करवा दिया, शायद अगले दो चार दिन में इसका समाधान हो जाएगा। हालांकि फिलहाल उनका रिप्लाई नहीं आया क्योंकि मैंने उनको व्हाट्सअप किया था और उसके बाद सारा ये ताम जाम है, मैंने स्विच ऑफ कर दिया, तो मैंने अपडेट देखा नहीं, लेकिन जैसे अपडेट आएगा तो वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी जरूर दूंगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले नरेश गोस्वामी, और ये पूछ रहे हैं सर सर भौतिक सत्यापन कब तक होगा, विद्यालय की क्या सूचना है? तो नरेश मैं आपको कहना चाहूंगा, यहाँ पे देखिए सेशन 2022-23 की भौतिक सत्यापन की जो प्रोसेस है, जो दिशा निर्देश में कहा गया था, तो वो 1 सितंबर से शुरू हो जाएगी, ठीक है। अभी एक दो दिन में यहाँ पे हो जाएगी। अब होगी या नहीं होगी ये तो मैं पक्का नहीं कह सकता, देखिए, क्योंकि हो सकता है कोई टेक्निकल फॉल्ट आ जाए और इसको पोस्टपोन कर दिया जाए, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे आपको स्क्रीन पे एक स्क्रीनशॉट आपको दिखा रहा हूँ, संबंधित जो डेट है, सॉरी यहाँ पे आपको दिख जाएंगी संबंधित डेट, आप यहाँ पे देखिएगा, इसी के अनुसार भौतिक सत्यापन होने वाला, आप अपनी तैयारी वो कर लीजिएगा, ठीक है। अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले एस वी एम, और ये पूछते हैं किसी एक संस्था पर दो अलग अलग नाम से विद्यालय खोल सकते हैं, एक पहले से चल रहा है। हाँ बिल्कुल आप खोल सकते हैं, अगर सोसाइटी एक है तो आप अलग अलग नाम से कई School या कॉलेज है वो संचालित कर सकते हैं। चलिए अब ये एक मक्खी आ गई है, पता नहीं कौन सी मक्खी है, किधर गई, मेरा तो टाइम ऐसे खराब हो जाता, छोटी छोटी मक्खियां आती हैं, पता नहीं कहां से निकल के आ जाती हैं। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले झलक राजस्थान। अरे हमें भी तो दिखाओ, हम भी तो राजस्थान के निवासी, कौन सी झलक दिखा रहे हो आप, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। ये पूछ रहे हैं मैंने 2014 में, देखो फिर से आ गई है, ये देखिए, ये देखिए कहां से आ गई है छोटी वाली, अब मुझे दिख भी नहीं रही है, परेशान कर दिया है ना इन मक्खियों ने मुझे तो। चलिए हाँ, ये पूछ रहे हैं मैंने 2014 में 10 क्लास की फिर से, ये सॉरी क्या पढ़ लो ये, मैंने 2014 में 10th class, इस प्रकार से बोलो, 10th class की फिर से टेंथ कमा चाहता हूं तो आ, करना चाहता हूं, तो क्या पुराने वाली मार्कशीट की मान्यता खत्म हो जाएगी गुरुजी, प्लीज रिप्लाई देना, thanks. तो झलक राजस्थान में आपको कहना चाहूंगा आप फिलहाल रिपीट नहीं कर सकते क्योंकि आपने 2014 में की है, और अगर आप कैटेगरी 2 यानी श्रेणी सुधार के लिए आवेदन करते हो तो आपको अगले ही साल करना पड़ता है, यानी आपको रेगुलर रहना पड़ता है अगले ही साल। आपका तो 2014 का मामला, अब आप यहाँ पे नहीं कर सकते, तो ये ख्याल अपने दिमाग से निकाल दे। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं, थोड़ा सा पसीना यहाँ पे आ गया है, और अगले साथी यहाँ पे पूछने वाले हैं राजेंद्र स्वामी, और ये पूछ रहे हैं सर जी इंदिरा योजना में कोई बालिका आठवीं पास करके कोई अदर पंचायत School में एडमिशन लेती है तो क्या बालिका योजना में शामिल होगी? तो देखिए मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा, पोर्टल पे हमारे यहाँ पे एक लिंक आ रखा है इंदिरा बालिका वाला जो प्रोत्साहन की राशि उसको लेके, अगर वहां पे उसका पोर्टल पे ऑटोमेटिक नाम शो हो जाता है तो उसके लिए पात्र है। हालांकि वैसे अपन ये जो इंदिरा पुरस्कार वाला है इसको अपन वैसे तो एडमिशन नहीं कर सकते, लेकिन कोई बालिका दूसरी School की है जो RTE के तहत उसका प्रवेश हुआ, आठवीं में थी और नाइन्थ में आपके यहाँ School में आ गई, और उस ऑप्शन के अंदर यदि आपको उसका नाम दिखाई देता है तो उसके लिए पात्र है, सीधी सी बात है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं यहाँ पे आशादीप School बिल्लू, और ये पूछ रहे हैं सर मेरा सवाल, एक बिल्लू पहले भी हमारे साथी हैं जो कई बार कमेंट करते हैं, शायद वही साथी हैं, नाम तो नहीं चेंज कर लिया होगा शायद, मुझे थोड़ी शंका हो रही है, कमेंट करके मुझे बताइएगा। सर मेरा सवाल यह है कि यदि कोई निजी विद्यालय बिना मान्यता के संचालित हो रहा है और वो विद्यालय के किसी अन्य विद्यालय की मदद से अपने विद्यालय का संचालन कर रहा है तो क्या यह गैर कानूनी काम है? क्या इसके विरुद्ध कोई कार्रवाई हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। मैं कहना चाहूंगा आशादीप आपको यहाँ पे, क्योंकि ये बिल्कुल सरासर नियमों के खिलाफ है, विरुद्ध है, कोई भी साथी ऐसा नहीं कर सकता, बगैर मान्यता के School चला नहीं सकता। अगर वो ऐसा करता है और किसी दूसरी School के साथ अटैच करता है तो दोनों School हैं वो भैया नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं, दोनों के खिलाफ कार्रवाई है वो की जा सकती है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं आदर्श School बाम्बू, और ये पूछ रहे हैं कक्षा एक से बारह तक की परीक्षा में अंक विभाजन का प्रारूप क्या है श्रीमान जी? तो आदर्श School में आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, देखिए अंक विभाजन वही है जो कोरोना से पहले चल रहा था। अगर आपके पास कोरोना से पहले का अंक विभाजन है तो सेम का सेम वही है, कोई चेंज नहीं है, क्योंकि कोरोना में यहाँ पे सिलेबस की कटौती की गई थी। तो पुराना वाला जो प्रारूप है, पुराने वाले जो नियम है, सेम के सेम वही है। हाँ, आपने एक चीज मुझे याद दिला दी, हमारी वेबसाइट पर जो पुराना वाला प्रारूप है उसकी पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी और जाइए आप वहां से डाउनलोड है वो कर लीजिएगा, ठीक है, अभी अपडेट कर देंगे। अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं किशोर सोनी, और ये पूछ रहे हैं गुरुजी क्लास फिफ्थ और class eighth board supplementary exam 2021-22 का Result कब आएगा? तो किशोर सोनी वेट कर लीजिएगा, फिलहाल तो देखिए इसकी सूचना मेरे पास भी नहीं है और ना ही मैंने इसकी सूचना वो डिपार्टमेंट से ली है, आ जाएगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। बस आप जो बालक बालिकाएं हैं जिनके यहाँ पे सप्लीमेंट्री है, आप तो आगे की कक्षा का उसको अध्ययन कराओ, Result की आप टेंशन मत लो, क्योंकि सभी जो बच्चे हैं बालक बालिका वो पास होने वाले, नो टेंशन, आएगा अपने आप आ जाएगा, नो टेंशन, अपडेट की जानकारी आपको मिल जाएगी। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और कोई भी सवाल नहीं है और वीडियो तकरीबन यहाँ पे तेरह मिनट की बन चुकी है, तो आशा करता हूं कि शायद आपके सभी सवालों के जवाब वो मिल गए होंगे।
और इसके अलावा जिन साथियों ने हैशटैग BoloRajGuruji के साथ सवाल भी पूछा था और वीडियो में शामिल नहीं है, तो जाहिर सी बात वो नाराज वो जरूर होंगे कि rajguruji ने तो हमारा सवाल ही शामिल नहीं किया। तो दोस्तों देखिए, सवाल काफ़ी आ जाते हैं और मैं भी अकेला हूं, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। जो इंपॉर्टेंट जो सवाल होते हैं उन्हीं को मैं यहाँ पे शामिल करता हूँ और जिन सवालों का जवाब मैं किसी न किसी वीडियो के माध्यम से दे चुका होता हूं, ऐसे सवालों को मैं शामिल नहीं करता हूं। तो ऐसे मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लगातार हमारे चैनल के साथ वो अपडेट रहेगा, क्योंकि हर एक प्रकार की जानकारी जैसे जैसे कोई समस्या आती है, कोई अपडेट आती है, उनकी जानकारी वीडियो के माध्यम से मैं देता रहता हूं। और सवाल खड़ा होने का तो मतलब ही नहीं रहता है, लेकिन फिर भी कई ऐसे सवाल हो जाते हैं जो कि मेरे पास भी नहीं होते उनका जवाब, और आपकी तरफ से यहाँ पे आ जाते हैं, तो फिर भैया उनकी मैं भी तहकीकात वो कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपके सवालों के जवाब वो देता हूँ। सीधे मुंह से कभी भी मैं आपको जवाब नहीं देता हूँ अगर मुझे जानकारी नहीं होती है। अगर आप भी चाहते हो कि आने वाली Sunday Comment Box की वीडियो के अंदर मैं आपके सवाल को शामिल करूं, तो जब भी आप सवाल लिखो तो हैशटैग बोलो। <coughs> अगर आप भी चाहते हो कि आने वाली Sunday Comment Box की वीडियो के अंदर मैं आपके सवाल को शामिल करूं, देखिए थोड़ी सी गले में तकलीफ हो गई थी तो यहाँ पे दिक्कत हो गई, आवाज में थोड़ा चेंजमेंट आपको मिलेगा। तो जब भी आप सवाल लिखो तो हैशटैग BoloRajGuruji के साथ वो अपना सवाल वो लिखा करो, तो आपके सवाल को पिक कर लिया जाएगा और इसी तरह से आपके सवाल का है वो जवाब दिया जाएगा। वीडियो अच्छा लगा होता है यार वीडियो को लाइक जरूर करना, और जो साथी चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो देख के काम चला रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशन उसे जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि नए नए अपडेट की जानकारी आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।